Hello guys, Akshay this side and I welcome you all to itsYOURsection. और आज हम review करने वाले हैं ustraa
वो किस तरह का बताना।
ustraa का scuba, जो कि है cologne. तो आज ही देखते हैं कि कैसा प्रोडक्ट है, कैसा नहीं, आपको लेना चाहिए कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, review स्टार्ट होने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि एक्चुअल में perfume और cologne में डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि मैं जब लेता था मुझे नहीं पता था कि perfume कैसा होता है या cologne कैसा होता है, कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए। तो उससे पहले मैं आपको ये बता दूंगा कि cologne में जो एसेंशियल ऑयल होते हैं वो उसकी कंसंट्रेशन लेवल कम होता है, जो कि टू टू फोर परसेंट होता है या फाइव परसेंट होता है। लेकिन perfume में जो कंसंट्रेशन लेवल होता है वो है ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट, जो इसको लॉन्ग लास्टिंग बनाता है एज़ कंपेयर टू cologne. तो गाइस ये थोड़ा थोड़ा जो मैंने आपको बता दिया, इसके बारे में अगर आप डेप्थ में जानना चाहते हो तो मैं उसकी एक वीडियो बना दूंगा। लेकिन चलिए अब हम सीधा अपने review पे स्टार्ट करते हैं। गाइस अब हम चलते हैं प्रोडक्ट के review की तरफ। और अगर मैं आपको बताऊं कि इसका जो ओवरव्यू अगर मैं आपको दूं, इसका जो लुक है, जो इसका जैसे प्रोडक्ट दिखता है ब्लूइश ग्रीन कलर में, और इसका जो ये पूरा स्टाइल है काफ़ी यूनिक तो मैं नहीं कहूँगा, बट येस काफ़ी हैंडी है। आप देख सकते हैं इसे पकड़ने में कितना आसान, कितनी आसानी से पकड़ा जा रहा है। और एक काफ़ी प्रीमियम बॉटल इन्होंने बना रखा है इस प्रोडक्ट को, एक काफ़ी प्रीमियम लग रही है। सो गाइस अब हम बात करेंगे इसके फ्रेगनेंस की। तो गाइस फ्रेगनेंस वाइज बताऊँ तो काफ़ी डीप और इंटेंस इसकी फ्रेगनेंस है। अगर आप लगा के जाएंगे दूसरे बंदे पे काफ़ी अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा इसका। और कंपनी भी क्लेम करती है कि इसका जो फ्रेगनेंस है वो डिओडोरेंट के मुकाबले थ्री एक्स है, यानी कि थ्री टाइम्स ज़्यादा है। तो इसकी, और मुझे लग भी रहा है कि हाँ भाई बहुत अच्छा है इसका जो स्मेल है, इसकी जो फ्रेगनेंस है बहुत अच्छी है। गाइस अब मैं आपको बताऊँ इसके टॉप नोट्स में कंपनी ने बर्गमेट और लेवेंडर पाइनएप्पल का एसेंस इसमें डाल रखा है। बर्गमेट एक गाइस एक ऑरेंज ब्रीड है, एक ऑरेंज स्पीसी है जो कि यूज़ होती है कॉस्मेटिक्स में सिट्रस फ्लेवर डालने के लिए। जो खटास आप अपने परफ्यूम्स में या डिओडोरेंट में मिलती है आपको, वो इसी सब्सटेंस के थ्रू आती है। सो गाइस लो नोट्स की बात करूँ तो उन्होंने इसमें पोमरोजा, टोंका बीट्स और सैंडलवुड डाल रखा है। अब गाइस अब मैं आपको बताऊँ पोमरोजा क्या है। पोमरोजा एक ग्रीन, एक फ्लावर एप्पल की तरह इस ये एक फ्रूट होता है। आपने शायद Ready movie देखी होगी। Ready movie में जब सलमान खान उस विलन को ठोक देता है तो वहाँ से जो पेड़ से जो सारे फ्रूट्स गिरते हैं वो होते हैं फ्लावर एप्पल, जो कि पोमरोजा या फिर I don't know मैं इसे प्रोनाउंस सही कर रहा हूँ कि नहीं, तो वो फ्रूट इसमें डाला जाता है सिट्रस फ्लेवर डालने के लिए। उसी के साथ guys tonka beads, tonka beads होते हैं जो इसको एक वेनिला एसेंस देते हैं, जो कि कई कॉस्मेटिक्स और मेडिसिन में भी डाला जाता है। सो गाइस हम बात कर चुके हैं इसके हाई नोट्स, लो नोट्स की। तो अब हम बात करने वाले हैं इसके मिडल नोट्स की गाइस। तो मिडल नोट्स के लिए उन्होंने इसमें डाल रखा है कॉर्मिन। गाइस कॉर्मिन एक केमिकल सब्सटेंस होता है जो कि स्वीटनेस प्रोवाइड करता है अपने प्रोडक्ट में with some grassy element guys. तो थोड़ा ग्रासी ग्रासी सा फ्लेवर विद स्वीटनेस आपको अपने प्रोडक्ट में मिलेगा, जो कि बहुत ही फेमस है। हर प्रोडक्ट में, ऑलमोस्ट हर प्रोडक्ट में कॉर्मिन डाला जाता है, स्पेशली ऐसे प्रोडक्ट्स में जिनकी स्मेल और फ्रेगनेंस बढ़ाने के लिए। गाइस हम बात करेंगे जेरेनियम की। गाइस जेरेनियम एक रोज़ स्पीसी है जो कि एक लेमनी फ्लेवर, एक लेमनी टेस्ट देती है अपने प्रोडक्ट में, कि वो एक सिट्रस सा फ्लेवर आ सके विद रोजी स्मेल। तो इसमें जो एक और इंग्रेडिएंट है वो है ऑकनस। गाइस ऑकनस एक फंगस है जो कि मिड यूरोप में और आपको नॉर्थ अमेरिका के एरियाज में ज़्यादा मिलेगी, और इसका मेन पर्पज़ होता है आपके प्रोडक्ट में अर्थी स्मेल देना, एक ग्रासी स्मेल देना और उसके साथ साथ एक मस्की फ्लेवर आपके प्रोडक्ट में डालने का, जिसकी वजह से ये प्रोडक्ट अच्छा स्मेल करता है। और आई थिंक ये प्रोडक्ट काफ़ी बढ़िया गाइस, मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। तो चलिए गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या ये प्रोडक्ट लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्या ये वर्थ होगा बाय करना कि नहीं होगा। तो गाइस जब मैंने ये प्रोडक्ट लिया था ये मुझे 500 टू 550 के बीच में मिला था, जो कि काफ़ी एक अच्छा प्राइस है और आई थिंक आपको भी लेना चाहिए because this is something which everyone should have, because ये आपको एक अलग स्मेल देगा। And remember one thing guys, men should always smell good. ये गाइस एक ऐसा रूल है जो हर मैन को फॉलो करना चाहिए। और अगर आप कोई लड़की, कोई फीमेल जो इस वीडियो को देख रही है, they can give this product to their husband, their brother, their father, किसी को भी आप गिफ्ट कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। तो गाइज़ मेरे हिसाब से आपको ये प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए। सो गाइज़ ये था अब तक का हमारा review. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like this video, please hit the subscribe button और घंटा आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा गाइस, क्योंकि आपका सपोर्ट मुझे बहुत ज़रूरी है। आपके सपोर्ट से ही इस चैनल को ग्रोथ मिलेगी और मैं आगे आगे और वीडियोस ऐसी लाता रहूँगा। मुझे सपोर्ट मिलेगा, मुझे हिम्मत मिलेगी ऐसी और वीडियोस लाने के लिए। तो please guys hit the like button, hit the subscriber button and hit the bell icon too. तो तब तक के लिए गाइस साइनिंग ऑफ।